Hello everyone, welcome to my YouTube channel Signet tutoring. देखो, आज जो लेक्चर मैं अपलोड बनाने वाला हूँ, अपलोड करूँगा, वो लेक्चर होगा जेई फाउंडेशन के लिए। हम लोगों ने डिफ्रेंशिएशन तक पढ़ लिया था, ठीक है, डिफ्रेंशिएशन हम लोगों ने पढ़ लिया था और आज हम इंटीग्रेशन देखेंगे। इंटीग्रेशन के कुछ बेसिक क्वेश्चन, एक टेबल इंटीग्रेशन की, और उसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल करेंगे, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों की छुट्टियाँ सही गई होंगी और छुट्टियों में आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया होगा। अब हमारा पढ़ने का समय आ गया है तो हमको पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। इसके साथ मैं आप लोगों को <clears throat> बता भी दूंगा कि भैया अब छुट्टियों के बाद जब हम लोग स्टार्ट करेंगे पढ़ाई तो हम क्या स्ट्रैटेजी फॉलो कर सकते हैं। वैसे सबकी अलग-अलग होती है, बट एक बेसिक सी स्ट्रैटेजी जो मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूँ और वो कारगर तो होती है, हमेशा काम तो आती है। जैसे कि देखते हैं हम आज जो पढ़ेंगे that is integration. आज बरसात हुई है, मौसम भी ठीक ठीक है, दो दिन और हैं, एंजॉय कर लो। कुछ बच्चों के 25 तारीख तक छुट्टियां हैं मेरे ख्याल से, थोड़ा और एंजॉय कर लो, उसके बाद तो पढ़ना है ही। इंटीग्रेशन देखो, इंटीग्रेशन के अंदर क्या है, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, बहुत बेसिक सा एग्जांपल हम लेते हैं। हमने डिफरेंशिएशन स्टार्ट किया था, मुझे दिया गया है y equals to x square. Now what I have to do, I have to find y dash. मुझे y dash पता करना है, ठीक है। अच्छा, मैं जब y dash की बात कर रहा हूँ तो y dash का मतलब ये हो जाएगा कि मैं डिफरेंशिएशन की बात कर रहा हूँ। जिन लोगों को लेक्चर में थोड़ा कंफ्यूजन हो वो पुराने लेक्चर दे सकते हैं, मेरे ख्याल से सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी उसके अंदर। तो y dash का मतलब हो जाएगा डिफरेंशिएशन और ये आ जाएगा इसका two x. When I talk about integration, when I talk about integration, तो जिस तरीके से डिफरेंशिएशन के अंदर हम लोग क्या करते हैं, अगर इसका डिफरेंशिएशन है तो इसका मतलब ये हो जाएगा y dash को मैं लिख सकता हूँ dy by D x, ये लिख सकते हैं। dx जो है वो नीचे आ रहा होगा। और जब मैं इंटीग्रेशन की बात करूंगा तो इंटीग्रेशन के अंदर मेरे को क्या करना होता है, मैं इंटीग्रेशन के अंदर ये सांप लगा देता हूँ, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, ये सांप लगा देता हूँ और इसे मैं इंटीग्रेशन कहता हूँ, ठीक है। इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन का जस्ट उल्टा है। अगर मैं किसी फंक्शन को डिफरेंशिएट करके किसी एक दूसरे फंक्शन पे आता हूँ तो जो फंक्शन मेरा आया है, जैसे कि मेरे पास ये फंक्शन आया डिफरेंशिएट करने के बाद, जब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो मैं यहाँ पहुंच जाऊंगा। जैसे कि मैं मान लेता हूँ कि मैंने एक्स क्यूब को ही डिफ्रेंशिएट किया, ठीक है। I have taken a function x cube है, इसको इंटीग्रेट करना है, सॉरी डिफ्रेंशिएट नहीं, एक्स क्यूब है इसको इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेशन में क्या होता है, dx नीचे ना आके साथ में आ जाता है यहाँ पे, ठीक है। Y equals to, again y equals to ये दे रखा है हमको। जब मैं इंटीग्रेट करूंगा तो मैं क्या करूंगा, डिफ्रेंशिएशन के अंदर मैं पावर माइनस करता था और आगे वाली चीज़ को, ऊपर वाली चीज़ को आगे ले आता था। इंटीग्रेशन के अंदर मैं क्या करूंगा, मैं पावर एक जोड़ दूंगा, मैं प्लस वन कर दूंगा। जो भी पावर लिखी होगी मेरे पास, whatever the power I have, मैं उसमें प्लस वन ऐड कर लूंगा और जो मेरा पावर में आया है ऊपर पूरा का पूरा क्वांटिटी मैं three plus one four denominator में लिख दूंगा, ठीक है। ये इंटीग्रेशन हो गया प्लस सी। ये प्लस सी मैंने क्यों लिखा है इसकी कहानी धीरे धीरे हम समझ जाएंगे। फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए कि कांस्टेंट होता है, सी की वैल्यू जो होती है बेसिकली एक कांस्टेंट होती है। अगर मैं इसको इंटीग्रेशन को सॉल्व करूं तो साथ में कुछ भी आ रहा हो जिसका मुझे पता नहीं है, नहीं पता है, इसलिए मैंने मान लिया कि भाई कोई चीज़ आ रही होगी कांस्टेंट नाम से, ठीक है। <clears throat> तो मैं इस तरीके से लिखता हूं। कुछ सवाल और लेते हैं इंटीग्रेशन के। मेरे पास इंटीग्रेशन है एक्स क्यूब प्लस एक्स, इसका इंटीग्रेट करना है, ठीक है, dx के रेस्पेक्ट में, dx के रेस्पेक्ट में, ठीक है। जब मुझे इसको इंटीग्रेट करना है तो क्या आ जाएगा, मैं इसको लिखूंगा integration x cube dx plus integration x dx। वैसे ही चलेंगे जैसे चल रहे थे, इंटीग्रेट करेंगे तो थ्री प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने इंटीग्रेट कर दिया इसको, फाइनली मेरे पास आ गया थ्री प्लस वन, मैंने नीचे लिख दिया फोर प्लस एक्स की पावर वन है, कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब वन है उसकी पावर, एक्स की power one plus one divided by two, पूरा का पूरा लिख लिया, प्लस सी, ठीक है। मैंने आपको कहा था कि इंटीग्रेशन जो हो होता है वो डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है, बिल्कुल उल्टा होता है। अगर ऐसा होता है तो मैंने y equals to x square किया है, y equals to x square किया है, तो मेरे पास एक फंक्शन था y equals to x square, तो आपने जब इसका y dash निकाला वो आ गया टू एक्स। अब अगर मैं इसको इंटीग्रेट करता हूं तो मेरे पास वापस से ये आ जाना चाहिए। देखते हैं कैसे आता है।
मुझे अब इंटीग्रेट करना है टू एक्स को डी एक्स के रेस्पेक्ट में, ठीक है। जब भी मेरे साथ कोई वेरिएबल होगा और वेरिएबल के साथ कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा है, कांस्टेंट से मेरा मतलब है जिसको बदला नहीं जा सकता, जैसे कि टू हो गया, थ्री हो गया, ए बी सी what ever जो भी दे रखा है, ठीक। अगर कांस्टेंट है तो मैं उसको इंटीग्रेशन के बाहर ले आऊंगा, इंटीग्रेशन के बाहर ले आऊंगा और मेरे पास बच गया एक्स डी एक्स, जिसको मैं आगे क्या लिख सकता हूं, टू तो मैंने लिख ही लिया, इसको इंटीग्रेट करूंगा तो इसकी पावर वन है, पावर वन है, इसमें एक ऐड किया, नीचे टू आ जाएगा, टू से टू कट जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है। This is my function. क्या ये और ये सेम है? यस, मैं यही बताना चाह रहा था आप लोगों को, ठीक है। अब क्या है ना, <clears throat> वैसे तो क्या है, मैंने नाइन्थ सीबीएसई के अंदर जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने ये बता दिया था एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, तो whatever the quantities I have discussed over here, वो सारी क्वांटिटीज तो मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, ठीक है। जब जब कोई टर्म आपको लगे कि यार मैंने यहाँ नहीं बताई, तो मान के चलना कि मैंने उस चीज़ को सीबीएसई के सिलेबस में बता दिया होगा। मोटा सा हिंट दे देता हूँ, जैसे कि हम एक्स को यहाँ पे क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, ठीक है। वेलोसिटी की जब हम बात करते हैं तो हम लिखते हैं velocity equals to displacement upon time divided by time, ठीक है। और you can say आप इसको x बाय टी भी लिख सकते हैं। जब मैं एक्सेलरेशन की बात करूंगा तो क्या लिखूंगा, एक्सेलरेशन की बात करूंगा तो मैं लिखूंगा change in velocity upon time, ठीक है। फिलहाल के लिए ये मानिए आप चेंज। अच्छा, मैं ये डेल्टा जो है, डेल्टा क्या शो करता है, ये चेंज शो करता है, ये चेंज शो करता है। और अगर मुझे किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे निकालना पड़ेगा, अगर मुझे एक्सेलरेशन किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे निकालना है तो मैं क्या लिखूंगा, इंस्टेंट के लिए निकालना है, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, पूरा नहीं लिख रहा हूं इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, इतना ही लिख रहा हूं सिर्फ। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक्सेलरेशन इक्वल्स टू, या तो मैं लिखूंगा d v by d t, velocity का चेंज अपॉन this. अच्छा, मैंने डिस्कस ही नहीं किया तो मैं क्यों बताऊं फिर इसको, अभी रुको रुको, थोड़ी सी गलती हो गई, माफ़ी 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 चाहिए, माफ़ी चाहिए, माफ़ी चाहिए, माफ़ी चाहिए, माफ़ी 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 माफ़ी, थोड़ा जल्दी बता दिया। देखो जब मैं इसकी बात करता हूँ, ये जब मैं बात करता हूँ, तो अब जब हम फाउंडेशन के लिए पढ़ते हैं उसको, तो यहाँ पे हमारे टूल्स काम आएंगे इंटीग्रेशन के और डिफरेंशिएशन के। हमारे इंटीग्रेशन के और डिफरेंशिएशन के टूल्स काम आएंगे किस तरीके से। मैं इसको x बाई टी ना लिख के फॉर एनी इंस्टेंट, किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे ही चाहिए होगा कि भैया मेरे को टी इक्वल्स टू सेकंड पे ही चाहिए, टी इक्वल्स टू सेकेंड्स पे चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि मुझे दो सेकंड तक क्या हुआ एवरेज वगैरह, ये सब नहीं कहूँगा। मैं सिंपल अगर कहता हूँ कि मुझे पर्टिकुलर 1.2 सेकंड पे क्या वेलोसिटी चाहिए, 1.2 सेकंड पे क्या एक्सेलरेशन चाहिए, तो उसके लिए चीज़ें बदल जाती हैं थोड़ी सी। वेलोसिटी आप लिखोगे dx by D T, ठीक है। एक्सेलरेशन आप लिखोगे dv by D T, क्योंकि वेलोसिटी जो है वो dx by D T है, तो जब उसकी वैल्यू यहाँ पुट करोगे तो ये कितना आ जाता है, और you can say d square x upon d t square, ठीक है, d square x upon d t square. इस तरीके से इसको लिखा जाता है। फिलहाल के लिए मेरे पास ये चीज़ें हैं बताने के लिए। अब ज़्यादा क्लियरिटी हमारे पास तब आएगी जब हम इसका न्यूमेरिकल करेंगे। दो तीन न्यूमेरिकल कर लेते हैं, मेरे ख्याल से चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। मैं बिठा देता हूँ इसको। देखो अभी जब मैं क्वेश्चंस करता हूँ तो मेरे पास क्वेश्चन आते हैं कुछ इस तरीके से। ओहो पन्ना खो गया, अब मुझे ढूंढना पड़ेगा। एक सेकंड बच्चों, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मिल गया। देखो मैं क्वेश्चन लिख रहा हूँ, लिख नहीं रहा, मैं बता रहा हूँ, वैसे ओरली बोल रहा हूँ, तो आप लोग इसको मैं क्वेश्चन, मैं बुक को यहाँ रख देता हूँ, मेरे लिए आसानी हो जाएगी, आप लोगों के लिए भी आसानी हो जाएगी। तो क्वेश्चन में बोलता हूँ, क्या है question? The position of an object moving along X axis is given by. देखो कोई ऑब्जेक्ट है, उसकी पोजीशन जो है वो दी हुई है क्या, x equals to A plus B T square, A plus B T square, ये मुझे पोजीशन दी हुई है, ठीक है। ए की वैल्यू बता दी, बी की वैल्यू बता दी, ठीक है, देखते हैं। और टी जो है सेकंड है, वेलोसिटी बतानी है टी इक्वल्स टू टू पे। मुझे क्या करना है, find velocity at t equals to zero and two second, ठीक है। इसको ऐसे लिख देता हूँ, नहीं तो आप फाइव समझ लोगे इसको। और क्या पूछा है, average velocity between t equals to two second and t equals to four second, ठीक है। एवरेज वेलोसिटी पता करनी है। यहाँ पे आप लोगों का कंफ्यूजन भी क्लियर हो जाएगा, टी इक्वल्स टू टू से two, t equals to four second, मेरे ख्याल से यही लिखा होगा यार, कुछ होगा बाकी चेंज तो देख लेंगे यार, मेरे ख्याल से यही लिखा है two second and four second, ठीक है। जब मुझे आप लोगों को बल्क में न्यूमेरिकल कराने होंगे तो मैं आप लोगों को फिर जूम पे रिकॉर्डिंग करूंगा, ताकि उसके अंदर क्या है ना, क्वेश्चन ज़्यादा हो जाते हैं, समय भी कम लगता है। इसके अंदर तो क्या मिटाना पड़ेगा और ये सब फालतू की फफूंद है बहुत सारी। देखो क्या क्या रिलेशन है मेरे पास। मेरे पास रिलेशन है कि सर जब मैं वेलोसिटी की बात कर रहा हूँ तो मैं delta x upon delta t लिखूंगा। अगर खाली मुझसे वेलोसिटी पूछा है, खाली एक्सेलरेशन पूछा है, उसका मतलब ये है कि मैं चेंज की बात कर रहा हूँ, मैं एवरेज की बात कर रहा हूँ। खाली वेलोसिटी, खाली एक्सेलरेशन मतलब एवरेज की बात की जा रही है और कोई कहानी नहीं है, ठीक है। इंस्टेंट की बात कर रहा है तो वेलोसिटी लिखेंगे d x by d t. जाहिर सी बात है कुछ और चेंज भी आ रहे होंगे एक्सेलरेशन के हिसाब से भी, तो आप लिखेंगे delta v upon delta t. Instant की बात करेंगे तो एक्सेलरेशन हो जाएगा d v by d t, या फिर आप लिखेंगे d square x upon d t square, ठीक है, ठीक है, ये लिखेंगे हम। क्वेश्चन तो एक ही हो पाएगा, देखते हैं दो हो जाए तो। तो डेल्टा का मतलब क्या होता है, चेंज। चलो निकालते हैं। फंक्शन दिया हुआ है x equals to a plus b t square. मैं a की वैल्यू मान लेता हूं टू और b की वैल्यू मान लेता हूं फोर। जिस कांस्टेंट की मैं आप लोगों से बात कर रहा था, कांस्टेंट इस तरीके से आते हैं एग्जाम के अंदर, a आ गया और b आ गया, ठीक है। मुझे पूछा गया है वेलोसिटी निकालनी है At t equals to zero, जब मैं कह रहा हूँ at t equals to zero, at t equals to two, that means कि मैं किसी इंस्टेंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। That means कि मैं किसी इंस्टेंट की बात कर रहा हूँ। मेरा मार्कर, मेरा फेवरेट मार्कर ये लो बच्चों, देखो तो वेलोसिटी निकालने का मतलब ये हो जाएगा कि आप करेंगे d x by d t. D x by d t का मतलब क्या हो जाएगा, आप लिखोगे velocity equals to d, x की जगह लिखोगे a plus b t square by d t. भैया चीज़ डिवाइड में आ रही है, इसका मतलब डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। जो फंक्शन होता है उसी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है, ये मैंने डिफ्रेंशिएशन बता दिया था। तो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, डिफ्रेंशिएट करेंगे a plus b t square को, तो वी निकालना है हमको, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन हो जाता है जीरो, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन हो जाता है जीरो, और बी तो एज it is ही रहेगा, ठीक है। टू आगे जाएगा, पावर से माइनस वन हो जाएगा। ये बच्चों की तरह मैं बता रहा हूँ, पर बताने की जरूरत है नहीं, आप लोगों को आ जाना चाहिए था अभी तक। ये टू आगे आ गया, बी ऐसा का ऐसा है, two minus one is t, ठीक है। अब मुझे वेलोसिटी पूछा है टी इक्वल्स टू जीरो पे, तो मेरे पास वेलोसिटी का फंक्शन आ गया है two b t, put t equals to zero तो वेलोसिटी हो जाएगी zero, t equals to two put करेंगे तो वेलोसिटी हो जाएगी two into b into two, तो वेलोसिटी बी की वैल्यू क्या है, फोर है, two into four into two, और you can say velocity equals to four two eight sixteen, sixteen metre per second. मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखो आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी स्वच्छ भारत का इरादा, आज थोड़ा लेट हो गया हूं मैं लेक्चर बनाने में, तो स्वच्छ भारत का इरादा सुन लो अभी तुम। एवरेज वेलोसिटी पूछनी है, ठीक है। तो जब एवरेज वेलोसिटी का मतलब यह है change in displacement upon change in time, तो एक्स निकाल लेता हूं मैं, ठीक है, इसमें डिफरेंशिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती। मुझे डिस्प्लेसमेंट निकालना है टू सेकेंड पे, टू लिखा निकालना है, टू सेकेंड पे निकालना है, इसलिए मैं एक्स टू लिख रहा हूं। तो मेरे पास आ जाएगा क्या, ए प्लस बी, और टी की जगह मैं लिखूंगा टी इक्वल्स टू टू, तो ये आ जाएगा फोर, तो एक्स टू आ जाएगा हमारे पास फोर बी, ठीक है। और एक्स इक्वल्स टू फोर पे निकालना है तो आ जाएगा a plus b t square, यानी कि फोर फोर जो sixteen, you can say a plus sixteen b.
ठीक है? और टाइम हमको दे ही रखा है। देखो, दो से चार में एवरेज पूछा है ना? तो डेल्टा टी मतलब टाइम में कितना चेंज आया? दो सेकंड से चार सेकंड के अंदर मेरे ख्याल से दो सेकंड हो जाएगा। कैसे करोगे? फोर माइनस टू सेकंड आ रहा है। और मैं चेंज इन डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा हूँ। डिस्प्लेसमेंट में कितना चेंज आया? तो पहले टू पे कितना था और फिर फोर पे कितना आ गया? तो एक्स इक्वल्स टू फोर पे जितना आ रहा है उसको एक्स इक्वल्स टू से माइनस कर दो। तो डेल्टा एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास a plus sixteen b minus a plus four b. Swachh Bharat का इरादा कर लिया हमने। देखो ए से ए कट जाएगा और ये आ जाएगा मेरे पास ट्वेल्व बी। तो अब मेरे पास अगर मैं वेलोसिटी की बात करता हूं, velocity del x by del t यानी कि twelve b upon two six b, ये मेरे पास आ जाएगा मीटर पर सेकेंड। बी की वैल्यू रख देते हैं कितनी, फोर, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो मेरे पास तुम लोगों ने देख ही लिया है, जब मैं ज़ीरो पे पूछ रहा हूँ, टू पे पूछ रहा हूँ तो देखो अलग चीज़ आ रही है, और जब मैं एवरेज की बात कर रहा हूँ तो अलग आ रहा है। ठीक है, तो आज इतना ही। हम्म, मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो भी हम लोगों ने पढ़ा है। एवरेज का डिफरेंस बताना और इंस्टेंट का बताना फिलहाल के लिए जरूरी था, तो मैंने आप लोगों को एवरेज का और इंस्टेंट का डिफरेंस बता दिया। अब आगे जाके अगर कोई अप्रोच फॉलो करते हो आप लोग, तो आप लोगों को यही अप्रोच फॉलो करनी है, आप लोगों को यही अप्रोच फॉलो करनी है। ठीक है, मेरे ख्याल से ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी। और ठीक है, अभी के लिए इतना ही, इतना ही। एक छोटा सा मैसेज और देना है मुझे आप लोगों को, वो मैसेज भी दे देता हूं मैं, मतलब आगे पढ़ाई किस तरीके से करनी है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो, या फिर आप इसको नोट कर लीजिए। मैं चाहूँगा कि आप इसको नोट ही करें, स्क्रीनशॉट ना लें। जितना लिखोगे चीज़ें उतनी क्लियर हो जाएंगी।
हम्म। बच्चों क्या है ना, इसको गीले कपड़े से ही साफ़ करना पड़ता है। थोड़ा और दिख रहा होगा पर ठीक है, मुझे तो बोर्ड साफ़ करना इंपॉर्टेंट चीज़ तो मेरे लिए ये है। हम्म, देखो अब आप लोगों के आप लोगों की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अब क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी तो आप लोगों को पढ़ाई किस तरीके से करनी है, भले से आप सीबीएसई के अंदर पढ़ रहे हो फॉर सीबीएसई या फिर आप जेई के लिए पढ़ रहे हो, आप लोगों को करना क्या है। देखो जनरली क्या होता है ना, आप अपने लेवल से चीज़ें ऊपर पढ़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप लोगों को दिक्कत आएगी। नहीं भी आए तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आती है तो स्वाभाविक बात है, वो आपके साथ नहीं, वो सभी के साथ हुआ होगा जिन्होंने इस लेवल पर तैयारी स्टार्ट की होगी। पहले के ज़माने में तो ऐसा होता नहीं था। पहले के ज़माने मतलब मेरे टाइम पे तो ऐसा नहीं होता था। मेरे टाइम पे लोग इलेवन ट्वेल्थ के अंदर ही तैयारी स्टार्ट करते थे, किसी कॉम्पिटिशन की करनी होती थी तो, नहीं तो नॉर्मल इलेवन ट्वेल्थ पढ़ते थे। आज बहुत बेसिक क्लासों से, बहुत छोटी क्लासों से तैयारी स्टार्ट हो जाती है। तो जाहिर सी बात है अगर कोई बच्चा नाइन्थ में जेई या नीट फाउंडेशन की तैयारी करता है तो इलेवेंथ क्लास से तो छोटा ही है वो, तो उसको थोड़ा एफर्ट तो मारना पड़ेगा, थोड़ी परेशानी तो होगी ही होगी। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, अगर आपका खुद का डिसीजन है कि मेरे को तैयारी करनी है, मेरे को सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से पढ़ना है, पहली बात तो दिमाग से निकाल दो कि मेरे को आईआईटी में जाना है या फिर मेरे को एम्स में जाना है या फिर मेरे को मेडिकल करना है। दिमाग से पहली बात तो ये निकालो। दूसरा, आप कोशिश करो कि जिस क्लास के अंदर आप बैठे हैं वहाँ से मैक्सिमम मैं क्या आउटपुट निकाल सकता हूँ, मुझे मैक्सिमम चीज़ें कैसे समझ में आ सकती हैं, कहाँ से समझ में आ सकती हैं। क्लास के अंदर जो पढ़ा दिया वो मुझे मोटा मोटा बेसिक बेसिक समझ में आ जाना चाहिए। मेरा क्लास स्टार्ट हुआ और मंडे को मुझे थ्योरी पढ़ाई गई, तो मैंने घर जाके काम किया, मैं घर जाऊंगा और मैं घर जाके खाना वाना खा के रेस्ट किया मेरे पास, तो मेरे पास कितना टाइम बच जाता है। अगर कोई बच्चा छः बजे भी उठता है रेस्ट करके, तो छः से ग्यारह तक का मैं स्लॉट मान के चलता हूँ, छः से ग्यारह तक का स्लॉट। आप आराम से खेलिए कूदिए, कोई दिक्कत नहीं है। छः बजे अपन पढ़ने बैठ जाते हैं, ठीक। एक डेढ़ घंटे से ज़्यादा रेस्ट क्या करोगे, और सोना है बहुत ही लंबा सो रहे हो तो फिर उसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता, पर बहुत बेसिक सा पावर नैप ले लिया आपने, एक घंटे का बहुत होता है उसका, एक घंटे डेढ़ घंटे का बहुत होता है, उससे ज़्यादा की ज़रूरत होती नहीं है। टाइम से फ्री हो जाते हैं आप स्कूल से, है ना। मंडे को आप छः बजे स्टार्ट करते हैं, आप चार घंटे का स्लॉट भी मानेंगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट निकालने हैं। आप चाहो तो इसको थोड़ा बढ़ा के बीस से तीस मिनट कर सकते हो। इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है till the time numerical is not there in the class, ठीक है। आप जब ट्यूसडे को पढ़ोगे तो ये जो आपने पढ़ा है ये घट के हो जाएगा 5 से 10 मिनट का, ठीक है। आप अगेन गए 10 से 20 मिनट, 10 से 30 मिनट, 10 मिनट से 30 मिनट, और आपने ये तो किया रिवीजन और ये किया न्यू रिवीजन सेम डे का न्यू रिवीजन, ठीक है। ये आपने सेम डे का किया। आप यही साइकिल फ्राइडे तक फॉलो करोगे। अब हर बार आपको इतना टाइम नहीं लगेगा। अगर न्यूमेरिकल आ जाते हैं आपको दिए हैं तो आपको 5 क्वेश्चन करने हैं, 5 न्यूमेरिकल, वो भी एक जैसे नहीं करने हैं, अलग-अलग तरीके के न्यूमेरिकल करने हैं, एक तरीके के नहीं। एक तरीके का न्यूमेरिकल कर लिया, उसके अंदर दिमाग लगाओ, जैसे आपको वेलोसिटी निकालनी है, एक्स दे रखा है आपको, डिस्प्लेसमेंट दे रखा है, आपको वेलोसिटी निकालनी है, वेलोसिटी से उछल के वापस से डिस्प्लेसमेंट में जाओ, या फिर, अ, पोजीशन वेक्टर दे आपको <clears throat> अ, पोजीशन की इक्वेशन दे रखी है, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ, यानी कि वेलोसिटी निकालोगे, एक्सेलेरेशन निकालो, फिर एक्सेलेरेशन के ही वेरिएबल से वापस वेलोसिटी पे जाओ, वापस डिस्प्लेसमेंट पे आओ, ठीक है। इस तरीके से अलग-अलग क्वेश्चन करके देखो, इंस्टेंट के करके देखो, एवरेज करके देखो। जैसे अपन ने अभी ये क्वेश्चन किया तो यहाँ पे एवरेज भी पूछ लिया और इंस्टेंट भी पूछ लिया, दोनों चीजें पूछ लिया आप लोगों से, तो ये नया क्वेश्चन बन गया, ठीक है। कई बार डायरेक्ट एक्सेलेरेशन देगा, वेलोसिटी पूछ लेगा, तो आप तुमको समझ में आएगा कि भैया वेलोसिटी से एक्सेलेरेशन जाते समय डिस्प्लेसमेंट, अ, डिफ्रेंशिएट किया जाता है और एक्सेलेरेशन से वेलोसिटी की तरफ जाते समय इंटीग्रेट किया जाता है, समझ जाओगे, ठीक है। ये साइकिल आप फ्राइडे तक फॉलो करेंगे और इस फ्राइडे के बाद आपके पास सैटरडे और संडे को बहुत टाइम होता है, एम्पल टाइम। आप लोग क्या करते हैं, भैया हम लोगों ने 22 दिन या महीने भर की छुट्टी एंजॉय कर ली, पर उसके आगे भी हम लोगों को टाइम वेस्ट करना है। देखो एंजॉय करना अलग बात है, मैं बिल्कुल इस चीज़ के फेवर में हूँ कि बच्चे को डेली स्पोर्ट्स में एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना चाहिए, पर खाली स्पोर्ट्स करते रहना चाहिए, खाली पढ़ाई करते रहना चाहिए, ये तो बेवकूफ़ी है। मतलब ये आम आदमी की, आम आदमी के लक्षण तो नहीं है। तो या तो आप पैदा नहीं हुए हैं, आप इनकारनेशन हैं, अगर आप अवतरित हो गए हैं <laughs> तो बात अलग है, पर एक सामान्य ह्यूमन बीइंग है अगर आप, तो आप लोगों को दोनों ही चीज़ें बैलेंस करके चलनी पड़ेगी। सैटरडे संडे का टाइम आपके पास एम्पल टाइम है, आप उसके अंदर कुछ नया नहीं करेंगे, आप सिर्फ ये 5 दिन जो हुए हैं मेरे पास फ्राइडे तक, इन्हीं को रिवाइज करेंगे, जो बैकलॉग छूट गया है वो करेंगे। और आपके पास यकीन मानिए सैटरडे को आप पूरा रिवीजन कर लेंगे, बायो का भी, केमिस्ट्री का भी, मैथ का भी, फिजिक्स का भी, पूरा रिवीजन हो जाएगा। संडे का आपके पास फ्री रहेगा, आप खेलिए, समय निकालिए, रेस्ट करिए, खेलिए, उसके बाद भी बहुत समय बच जाएगा आपके पास। आप चाहो तो पुराना रिवाइज कर सकते हो, नहीं तो मॉड्यूल के क्वेश्चन स्टार्ट करना स्टार्ट करो। और मैं मानता हूं अगर मैं मंडे से फ्राइडे चल रहा हूं, डेली मैं सिर्फ 5 न्यूमेरिकल भी करता हूं तो 25 न्यूमेरिकल हो जाते हैं by the end of the week.
समझ रहे हैं आप? और ये सिर्फ फ्राइडे तक हुए हैं। फ्राइडे तक नाना करते हुए भी जब आपके पास समय कम था, जो आपको लग रहा है बेसिकली वो था भी नहीं, समय कम काफ़ी था, आपने 25 न्यूमेरिकल कर लिए, सैटरडे संडे के दो दिन बच गए हैं। अगर आप चाहें, समय बहुत है आपके पास, उस पाँच को बढ़ा के पंद्रह कर सकते हो। इतना तो कर ही लोगे, पंद्रह नहीं करेंगे सर हम, दस कर लोगे, दस कर लोगे सैटरडे को, पंद्रह आपको संडे को करने ही पड़ेंगे, इतना समय है आपके पास। और अगर आप लोग इस स्ट्रैटेजी को फॉलो नहीं कर रहे तो आपको दिक्कत होगी आगे जाके। बहुत स्मूथली चलता रहे सब कुछ, उसके लिए आप करिए। आप by the end of the week चालीस से पचास न्यूमेरिकल कर चुके होंगे। फिर अगले साइकिल को फॉलो करेंगे, अगले वीक में फिर रिवीजन, फिर रिवीजन, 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 उंगलियों पे टिप्स पे रट जाएँगे आपको नोट्स, कंसेप्ट पूरे रट जाएँगे आपको, क्वेश्चन आते हैं फटाफट से सॉल्व कर लोगे। मैं जनरली ये स्ट्रेटेजी हर जगह बताता हूँ, जो फॉलो कर लेते हैं उनको बहुत मज़ा आता है, जो नहीं करते फिर उन लोगों को दुखी भी होते हैं, परेशान भी होते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा आप लोगों को जो भी स्ट्रैटेजी मैंने बताई है। तो आज के लिए इतना ही, प्लीज़ वो रिवाइज करना और फिर अपन ये कंप्लीट करते हैं ये लेक्चर, ठीक है। Thank you, thank you so much.